गुड मॉर्निंग टेंथ क्लास ये जो स्टोरी है, आज जो हम पढ़ रहे हैं, ए हीरो, जिसकी समरी आप पढ़ रहे हैं, हीरो का अर्थ वो हीरो है, ये फ़िल्म वाला नहीं, इसका अर्थ होता है जी नायक। फ़िल्म में जो होता है वो हीरो नहीं होता, वो होता है जी एक्टर और एक्ट्रेसेस, यानी अभिनेता और अभिनेत्री। वो वर्ड ही हम गलत यूज़ लेते हैं, आप समझ लें। फ़िल्म में जो काम करता है वो एक्टर होता है, अभिनेता, एक्टिंग करता है वो, और हीरो जैसे भगत सिंह, महाराणा प्रताप, ये हीरो हैं। ठीक है जी। ये कहानी लिखी है R.K.Narayan, यानी आप कह सकते हैं कि कहानियों में भारतीय लेखक R.K.Narayan का बहुत बड़ा नाम है, सही बात है। और उन्होंने एक काल्पनिक कस्बा है, एक काल्पनिक कस्बा मानते हैं वो, जिसका नाम है मालगुड़ी। मालगुड़ी ये काल्पनिक है, वास्तव में ऐसा कुछ नहीं, कई लेखक हैं वो अलग-अलग मानते हैं। ठीक है जी। अब ये रचना में वो एक लड़का है जिसका नाम है स्वामी, यानी एक स्वामी नाम के लड़के की कहानी वो बता रहे हैं कि जो स्वामी है वो किस प्रकार डर उसके अंदर बैठा हुआ है, किस प्रकार वो काम नहीं करना चाहता, वो पढ़ाई नहीं करना चाहता, वो स्कूल नहीं जाना चाहता, और किस प्रकार उसके पिता उस लड़के को साहसी बनाने के लिए प्रयास करते हैं और क्या वो साहसी बन पाता है। यानी आप कह सकते हैं इस प्रकार इसमें स्वामी के बारे में, उस छोटे बालक के बारे में जो 10-11 वर्ष का है उसके बारे में बताया गया। तो देखिए कहानी स्टार्ट होती है। The story is about Swami. एक लड़का है स्वामी, उससे संबंधित ये कहानी है। हु बिकम्स, जो बन जाता है एन एक्सीडेंटल हीरो। हीरो का अर्थ है नायक और एक्सीडेंटल का अर्थ होता है यूँ ही संयोग वन से, मानी एक तरीके से वो है नहीं हीरो, बहादुर है नहीं, पर एक्सीडेंटली मतलब संयोग से लोगों को लगता है कि वो लड़का क्या है, बहादुर है। कैसे लगता है वो देखेंगे हम आगे। And pride of his family, और उसके पूरे परिवार को भी उस पर क्या हो रहा है, गर्व हो रहा है। देखिए जी, स्टार्ट किया है एज ए यंग बॉय कि एक किशोर है, एक किशोर है 14-15 वर्ष का आप कह सकते हैं। कौन? स्वामी। डिसलाइक, उसको पसंद नहीं था। गोइंग टू स्कूल, स्कूल जाना पसंद नहीं था। और वर्क हार्ड, कठिन मेहनत करना नहीं था। एट एनीथिंग, किसी भी चीज़ में वो काम मेहनत लगाता ही नहीं था। ही लाइक्स, उसको पसंद क्या था? टू स्पेंड टाइम, समय बिताना विद हिज फ्रेंड्स, अपने मित्रों के साथ। और ये जो पार्ट है वो ये जो पाठ है ये भाग है किसका? स्वामी एंड फ्रेंड्स, जो R.K.Narayan द्वारा लिखा गया एक पुस्तक है, उसी का एक भाग है। और तभी ये कहा गया कि स्वामी और उसके मित्र, क्योंकि उसको पसंद क्या था समय बिताना अपने मित्रों के साथ। एंड हियर स्टोरीज, और वो पराई कहानियाँ सुनता रहता था, किससे? फ्रॉम his grand mother, यानी अपनी दादी माँ से। और उसकी दादी माँ जो थी, ही is pampered. Pampered का अर्थ होता है जी अत्यधिक लाड प्यार देना। उसको अत्यधिक लाड प्यार दिया जाता था बाय his granny. Granny मतलब उनकी दादी के द्वारा। एंड और सो इसलिए he only sleeps, he only sleeps by her side, वह हमेशा अपनी दादी के ही बगल में सोता था। अच्छा, उसके जो पिता हैं वो क्या चाहते हैं, देखिए, हाउएवर फिर भी या किसी तरह, this situation यानी स्वामी का इस तरह अपनी दादी के बगल में सोना, कुछ कार्य न करना, ये किसको परेशान करता था? डिस्टर्ब से परेशान करता था किसको? स्वामीज फादर, स्वामी के पिता को, क्योंकि उसके पिता जो हैं, स्वामी के जो पिता हैं, वो क्या चाहते थे? वो चाहते थे कि स्वामी क्या बने, एक साहसी बालक बने। स्वामीज फादर who wants, जो चाहते थे टू डिसिप्लिन स्वामी, कि वो स्वामी को क्या करें, अनुशासित बनाएँ, वो ऐसा चाहते थे उसके पिता। एंड वांट्स, और क्या चाहते थे, और वांट्स चाहते थे, एंड वांट्स और चाहते थे हिम उसे कि वो क्या बने, टू बिकम, कि स्वामी जी, वो स्वामी जो है वो क्या बन जाए, इंडिपेंडेंट बन जाए। इंडिपेंडेंट का अर्थ होता है जी अपने आप पे निर्भर रहने वाला। एंड सेल्फ रिलायंट, ये बड़ा वर्ड काम में लिया उन्होंने। सेल्फ रिलायंट का अर्थ होता है आत्मनिर्भर, यानी वो क्या बने, इंडिपेंडेंट बने, स्वतंत्र बने और आत्मनिर्भर बने, ऐसा वो चाहते थे। और इसके लिए वो कई तरीके भी अपनाते थे, अलग-अलग युक्तियाँ अपनाते थे। जैसे कि ये लिखा है, ही रीड स्टोरीज, वो कहानियाँ पढ़ते थे। ये देखना we to है, आप ध्यान से देखना, पास्ट सिंपल में कहानी चल रही है। यदि ये प्रेजेंट होता या एस ये इसका मैं प्रयोग करता, और रीड का पहला, दूसरा और तीसरा सेम रूप रहता है, इसलिए आप समझे ही रीड स्टोरीज। वो स्वामी के सामने कहानियाँ पढ़ते थे ऑफ ग्रेट फीट्स, ग्रेट का अर्थ है बहुत बड़े, फीट का अर्थ है कारनामे, बाई यंग, यंग यानी किशोर, चिल्ड्रन, कि किशोर जो होते हैं उसकी उम्र के बच्चे बहुत बड़े बड़े कार्य करते हैं। और क्या चाहता था, एंड वांट्स, और चाहता था हिज सन, कि उसका बेटा भी, वो ये चाहता था कि उसका बेटा भी to be one of them, उनमें से ही एक, उस जैसा ही उसका बेटा भी बने। ऐसी स्वामी के पिता की सोच थी, यानी स्वामी के पिता स्वामी को काफ़ी बहादुर बनाना चाहते थे। अब वो इसमें कितना सफल होते हैं ये अलग बात है, ये देखने योग्य बात है। चलिए जी ठीक है। उसके आगे क्या होता है कि एक दिन इसी प्रकार स्वामी एक अखबार, स्वामी बगल में बैठे हैं और उनके पिताजी एक अखबार पढ़ रहे हैं, और अखबार में खबर आई कि एक बालक, एक किशोर और बाघ से, टाइगर से लड़ाई करता है और लोहा लेता है उस बाघ से करीबन 10-15 मिनट, तब तक गांव वाले आ जाते हैं। वो ऐसे कुछ बता रहा है। तो स्वामी कहता है कि ये बात झूठ है, ये बात बिल्कुल झूठ है कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि एक बालक है वो बाघ से जो है वो लड़ाई कर सके, ऐसा है ही नहीं, संभव ही नहीं है। तो उसके पिता बताते हैं कि ऐसा संभव है यदि आपके अंदर क्या हो, करेज हो। ये वर्ड अब निकल के आएगा, करेज, यानी साहस आपके अंदर होना चाहिए। तो स्वामी बोलता है कि साहस से क्या हुआ, मान लो मेरे अंदर साहस है तो क्या मैं बाघ से लड़ जाऊंगा? तो उसके पिता बहुत चतुर हैं, वो उसको बोलते हैं कि आप साबित करो कि आपके अंदर क्या है साहस। बोले जी कर दूंगा, बताओ आप क्या। वो कहता है कि आप यूं करो कि आज आप मेरे ऑफिस वाला जो रूम है, बाहर उनके एक कमरा है, लिविंग रूम जिसको बैठक बोलते हैं आप, उसमें अकेले सो के दिखाओ। तो अब वो क्योंकि अपनी दादी के बगल में सोता है, तो अब वो कई बहाने बनाता है कि कल से सो जाऊंगा, वहाँ तो धूल है, वहाँ क्या स्कॉर्पियन है यानी बिच्छू वगैरह हैं, ऐसे कई बहाने लगाता है, लेकिन बात बनती नहीं है। तो फिर अगला जो बिंदु बनेगा वो है आपका लास्ट वेपन, यानी अंतिम हथियार। और वो अंतिम हथियार किस प्रकार है देखिए। After trying, after trying all that he can, कि जितना भी वो कर सकता था वो सब करने के बाद ही फाइनली आस्क्स स्वामी, उसने स्वामी से कहा टू स्पेंड, कि आप बताओ his night, कि ये रात्रि आप बिताओ इन his office ऑफिस में बताओ, टू प्रूव साबित करने के लिए, हिज करेज कि आप अपना साहस है उसको साबित करने के लिए ऑफिस में सो जाओ। ये बात उसने कह दी। तो स्वामी कई बहाने बनाता है, जैसे मैंने बताया कई बहाने बनाता है, लेकिन वो बहाने हैं वो काम में आते नहीं हैं, सफलता मिलती नहीं है। लेकिन जैसे ही वो ये उसके पिता कहते हैं तो इससे क्या हुआ, स्वामी जो है वो क्या करता है, स्वामी हु ट्राइड जो प्रयास कर रहा था टू रिजिस्ट द मूव, यानी उस परिवर्तन का विरोध करना वो प्रयास कर रहा था, और इसी के चलते ही एम्प्लॉयज, एम्प्लॉयज का अर्थ होता है काम में लेना, मैनी ट्रिक्स या टैक्टिक्स कह सकते हैं आप, कई टैक्टिक्स उसने काम में ली। जैसे उसने कहा कि वहाँ धूल है, वहाँ बिच्छू हैं, वहाँ ये है, उसने कहा। और भी उसने क्या किया, लाइक अपीलिंग, उसने प्रार्थना भरी नज़रों से देखा टू his mother, अपनी माँ की तरफ भी देखा कि उसकी माँ बचा ले उसे, लेकिन एंड ग्रेनी, और अपनी दादी माँ की तरफ भी देखा कि वो उसे बचा ले, बट लेकिन टू नो एविल, एविल का अर्थ होता है लाभ, लाभ, लेकिन कोई लाभ उसको हुआ नहीं, कोई फ़ायदा नहीं हुआ, उसको वहाँ जाना ही पड़ेगा कि कुछ भी हो जाए आपको वहाँ सोना ही है। इस बार उसने ये कहा। हालांकि उसने ये तरीका भी अपनाया कि वो उसके पिता जब आए, जैसे उसको सोने के लिए कह, कहा था, और उसके लिए उसके कुछ समय बाद उसके पिता इधर किसी काम के लिए चले जाते हैं, तो अपनी दादी के बगल में जाके सो जाता है और वो ये कोशिश करता है कि पिताजी को लगे कि मैं तो सो चुका हूँ, लेकिन ये भी उसकी जो योजना है वो सफल नहीं होती है। तो स्वामी क्या करता है, स्वामी, स्वामी आल्सो सीक्स एडवाइस, उस सलाह को भी काम लेता है जो उसको मिली थी, फ्रॉम his friends, अपने मित्रों से, क्या, हु सजेस्ट हिम, जिसने उस उन्हें स्वामी को सलाह दी थी, हिम, ये हिम स्वामी के लिए आया है, to go to bed early, कि तुम आज ऐसा करना जल्दी सो जाना, कि बहुत जल्दी जाके सो जाना, एंड अवॉइड, और आप बच जाएंगे, बीइंग कोट फंसने से क्या आप फंसेंगे नहीं, आप बच जाएँगे। अवेक यानी जगाना बाई his father कि आपके पिता फिर आपको शायद ना भी जगाएँ, ऐसा वो तरीका करता है। लेकिन क्या हुआ? अनफॉर्चुनेटली लेकिन दुर्भाग्य से स्वामी फादर स्वामी के जो पिता हैं, यानी उसके पिता जो स्वामी को एक साहसी बालक बनाना चाहते हैं, उसके पिता क्या करते हैं? Swami father doesn't fall fall का अर्थ है घिरना for any of his tricks उसकी सभी चाल को वो समझ जाते हैं एंड और फोर्सिज हिम और उसे बाध्य कर देते हैं टू स्लीप सोने के लिए टू his office room कि आज आपको कहाँ सोना है, मेरे ऑफ़िस रूम में आपको सोना है, उसके लिए उसको क्या कर देते हैं, बाध्य कर देते हैं। फिर क्या होता है, देखिए जी, उसके आगे देखते हैं। तो स्वामी कहते हैं, वो सारी उसकी ट्रिक बेकार हो गई। तो स्वामी कहते हैं कि आखिर स्वामी अपने पिता से एक निवेदन करता है, क्या मुझे इतनी अनुमति दे दो कि मैं क्या करूँ कि भाई मैं उस ऑफ़िस रूम के गेट जो जगह हैं, दरवाजे जो हैं या उसकी खिड़कियाँ हैं, उनको खुला रख के सो सकूँ। तो उसके पिता ही रेलेंट्स रेलेंट्स का अर्थ होता है छूट देना, थोड़ी छूट देते हैं बाई अलोविंग अलोविंग का अर्थ अनुमति देते हुए कि उसको अनुमति दे जाती है स्वामी को स्वामी को इतनी अनुमति दी दी जाती है टू स्लीप कि आप सो सकते हैं विद ओपन डोर कि आप दरवाज़ा खुला रख के सो सकते हैं एंड विंडोज़ कि उसके दो दरवाजे हैं और दो चार जो खिड़कियाँ हैं उनको खोल के आप सो सकते हैं। इससे अलावा आपको कोई छूटे नहीं मिलेगी। और इसकी खास वजह भी ये है कि स्वामी जो है उसको बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। आगे लिखा भी है दिस इज़ बिकॉज़ इसका एक कारण ये है, स्वामी जो था is Swami is frightened Swami बहुत ज़्यादा डरा हुआ था बाई घोस्ट्स यानी भूतों से, जो घोस्ट जो हैं उनसे विच जो कि आर समथिंग his friends have warned about, warn him about, क्योंकि भूतों की कई कहानियों के बारे में उसके मित्रों ने उसे पहले ही आगाह कर रखा था कि ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है। तो अब वो वहाँ चला तो गया, लेकिन अब वही कहानियाँ याद आ रही हैं। उसका एक दोस्त था मुनि स्वामी कि कैसे उसको भूत पकड़ के ले गया, ये मतलब ऐसे ही अनाप शनाप बातें उसको याद आ रही हैं, डर लग रहा है उसको। सच्चाई यही है, वो वहाँ चला तो गया लेकिन डर लग रहा है बार बार। तो फिर क्या हुआ कि वो जो चारपाई है उसके ऊपर नहीं सोता है, उस वो जो बेंच वगैरह है उसके ऊपर नहीं सोता, उसके नीचे सोता है और अपने आप को एक कंबल में समेट लेता है, यानी उसको डर लग रहा है। तो इसके बाद ये होता है ही ट्रेम्बल्स। ट्रेम्बल्स का अर्थ होता है जी कांपना। एट the thought, वह इस विचार मात्र से भी कांप रहा है। किस विचार मात्र से? Thought of being visited, thought of being visited by a ghost, कि भाई यहाँ भी किसी भी समय भूत आ सकता है। और एंड रिक्वेस्ट्स टू ओपन, और इसीलिए उसने प्रार्थना की दरवाज़ा खुले रखने की, विंडो या डोर टू फाइंड, ताकि उसको क्या मिल जाए, एक क्विक, तुरंत एस्केप का अर्थ बचने का रास्ता मिल जाए, और वो यदि भूत आ भी जाए तो वो भाग जाए, वो ऐसा इसलिए वो कहता है। लेकिन अभी क्या होता है कि अगला जो पॉइंट है वो ये होता है कि जब स्वामी सो गया, माने वहाँ घुस गया, उस ऑफिस में चला गया, जब उसको सोना है, the night night passes, जैसे जैसे रात गुजर रही है, विदाउट के बिना, एन अलार्म, कि बिना किसी अलार्म के, अलार्म आप कह सकते हैं कि चौकन्ना रहना या सचेत रहना, अनटिल जब तक स्वामी is woken up, और कुछ समय बाद ही एक बार तो उसकी आंख लग जाती है, लेकिन स्वामी जो है वो जाग जाता है बाई ए स्टीयर। स्टीयर का अर्थ होता है हिलना, ये आता है स्टीयर वर्ड कई बार मैगी आप बनाते हो उसमें कि इसको दो मिनट तक स्टीयर करो, हिलाओ। तो स्वामी डर गया। अच्छा, स्वामी डर गया तो फिर उसके आगे क्या करेगा वो देखिए।
ही लुक्स, वह देखता है, एट द विंडो, खिड़की की तरफ देखता है, एंड और फाइंड्स और पाता है ए शैडोवी फिगर, यानी एक फिगर का अर्थ है आकृति और शैडोवी का अर्थ है छायादार, कि एक छायादार आकृति जो थी ट्राइंग प्रयास कर रही थी to break in. Break in का फ्रेजल वर्ब है जी ये, ब्रेक इन का अर्थ होता है घर में घुसना, कि उसने देखा कि खिड़की से कोई घर में घुस रहा था, वो बहुत ज़्यादा डर गया। ही फियर्स, वह बहुत ज़्यादा डर जाता है, that it is the ill famed, ill famed का अर्थ होता है कुख्यात, प्रसिद्ध, बहुत डरावना घोस्ट, कि ये तो वही भूत आ गया। And latches on to its legs, और इसके साथ ही वो जैसे उसको लगता है, उसको ये लगता है कि भाई उसका जो है अंत, उसके पैर जो हैं उनको पकड़ लेता है और ही बाइट्स, और वो काटता है। यानी स्वामी उस आकृति का जो उसको भूत लग रहा था, उसको लगा कि अब उसका अंत आ गया, इससे पहले कि भूत मुझे खा जाए मैं इसको खा जाता हूँ, और वो उसको काटता है और क्राइड फॉर हेल्प, और मदद के लिए चीखता है, बहुत ज़ोर से काटता है, मदद के लिए चीखता है। और उसकी जैसे ही चीख सुनते हैं तो ये जीरंड का प्रयोग करते हैं, हियरिंग his श्रिंक, कि उसकी चीख को सुनते ही, जैसे वह चीखता है उसकी चीख सुनते ही द फैमिली, पूरा का पूरा परिवार, यानी उसके माता पिता दादी नौकर वगैरह जो थे, ड्राइवर जो थे, वो, वो क्या करते हैं, रसीज तेज गति से दौड़ते हैं टू द ऑफिस, उनके ऑफिस की तरफ तेज गति से, ऑफिस रूम जो ऑफिस रूम है उस तरफ तेज गति से दौड़ते हैं। एंड और क्या होता है, उन्होंने वहाँ जाके देखा द थीफ इज एप्रीहेंडेड, चोर को क्या कर लिया गया, एप्रीहेंडेड कर लिया गया, यानी पकड़ लिया गया। उन्होंने देखा कि स्वामी ने तो चोर को पकड़ लिया और उसको लग रहा था वो भूत। फिर पुलिस को बुलाया जाती है। वो चोर भी काफ़ी नोटोरियस है, कुख्यात था, यानी काफ़ी बड़ा चोर है वो, उसका कई घरों में उसने चोरी की है, सेंध मारा है बहुत बड़ा। तो पुलिस आती है, द पुलिस अराइव, पुलिस पहुंचती है और द दे कॉन्ग्रेचुलेट, और वो पुलिस जो है उनको क्या करते हैं, कॉन्ग्रेचुलेट्स करते हैं स्वामी को कि भाई आपने देखो, बधाई देते हैं कि आपने कितना बहादुरी का कार्य किया, of his act of courage, कि आपका साहसिक कार्य, एंड हीरोइज्म, यानी आपने बड़ा नायक वाला कार्य किया है।
जबकि पुलिस जो है उसको ये भी कहती है कि आप क्या करो कि बड़े होके जो हैं आप पुलिस ही ज्वाइन करना। वास्तविकता ये है कि वो एक्सीडेंटली क्या हुआ, ऐसा बन गया, वास्तव में वो हीरो नहीं है। हालाँकि उसका जो प्रधानाध्यापक है वो भी उसकी पीठ थपथपाता है और उसको कहता है, क्या कहता है कि आप क्या हो, आप रियल स्काउट हो, बालचर हैं, आप वास्तव में बालचर हैं, उसकी पढ़ाई करता है। और क्या हो रहा था कि चारों तरफ से सोवरिंग हो रही थी, यानी बौछार हो रही थी ऑफ कॉन्ग्रेचुलेशंस, यानी चारों तरफ से सब लोग क्या दे रहे थे, स्वामी को बधाई दे रहे थे कि आप तो बहुत बहादुर हो, अभी बहुत बहादुर है। लेकिन वास्तविकता कुछ और है कि वो वास्तव में बहादुर है नहीं। तो एंड में क्या होता है, एंड में ये होता है कि नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे ऐसा नहीं है कि वो ऑफिस रूम में ही सोएगा, नेक्स्ट डे वो ऐसा नहीं करता। नेक्स्ट डे स्वामी क्या करता है, ही डिसाइड्स, वह निर्णय लेता है टू गो बैक, कि वो वापस जाएगा किस जगह, टू his, अपनी जो पुरानी जगह है, उसके जो पुराने तौर तरीके हैं, ओल्ड वेज, जो पुराने तरीके हैं, एंड रिटर्न, और वह लौट जाता है कहाँ, टू ग्रेनीज, जो उसकी जो दादी माँ है उसके कमरे में ही वहाँ जाके सोता है वो, वहीं वो आराम से रहता है। उसके पिता काफ़ी कोशिश भी करते हैं उसको कि आप वहाँ चलो और वहाँ सो जाओ, लेकिन वो नहीं सोता है। इसलिए आप यूँ समझ सकते हैं कि वो वास्तव में रियल हीरो तो नहीं है, लेकिन एक क्षण के लिए बन गया। आप आगे लिख सकते हैं कि ही कंटिन्यूज, वो जारी रखता है, टू स्लीप, सोना, कहाँ, इन द कंफर्ट, आरामदायक, एंड और लविंग केयर, जहाँ बहुत ज़्यादा उसको प्रेम मिल रहा है, ऑफ हर, अपनी दादी का, वहीं वो सोने के लिए तैयार हैं। उसके पिता दोबारा जाते हैं, when his father, और जब उसके पिता ट्राइज, प्रयास करते हैं, टू मेक हिम, उसके पिता प्रयास करते हैं कि वो क्या करे, स्लीप, सो जाए, in the office room, in the office room again. वो दूसरे दिन दोबारा जाते हैं कि आप जाओ वहीं सो, लेकिन ऐसा होता नहीं है। इट इज़ हिज मदर, और इस बार स्वामी की जो माँ है वो क्या करती है, हु इंटरवेंसीज, इंटरवेंसीज का अर्थ है हस्तक्षेप करना, वो हस्तक्षेप करती है एंड आस्क और कह देती है हिम यानी स्वामी के पिता को तो बैक ऑफ की वापस चले जाओ, कल ही मेरा बेटा है जो उसको चोर मार देता, ये हो जाता। शी वांट्स, वह चाहती है टू प्रोटेक्ट, रक्षा करना, द इनोसेंस, इनोसेंस का अर्थ होता है मासूम, एंड प्लेफुल, प्लेफुल जो खेलने योग्य है, विनोदमय है वो, एबडन ऑफ हर चाइल्ड, अपने बच्चे के खेलने कूदने के जो दिन हैं उनको नहीं खराब करना देना चाहती वो, as long as she possibly can, जितना संभव वो कर पाएगी उतना वो करेगी, उस बच्चे को वैसे रखेगी, ऐसा वो करती है। तो इस प्रकार ये इस ए हीरो नामक कहानी की मैंने पूरी समरी, सारी की सारी महत्वपूर्ण बातें इसमें आपको ऐड करके बताई, सारी बातें आपको समझाई कि स्वामी नाम का एक लड़का है, वो इस तरह की बात करता है, वो कहता है कि मेरे अंदर साहस है, लेकिन साहस कुछ नहीं है, उसको साबित भी नहीं कर पाता, लेकिन किसी तरीके से वो क्या बन जाता है, हीरो बन जाता है। और किस प्रकार हीरो बनता है वो मैंने ये बताया, शुरुआत में आपको बता दिया, एक्सीडेंटली मतलब संयोग से वो हीरो बन गया, वास्तव में हीरो नहीं है। ये जो पाठ है वो R.K.Narayan द्वारा स्वामी एंड फ्रेंड्स करके एक बड़ी पुस्तक है, उसका एक भाग है, उसकी एक घटना इसमें दिखाई गई कि स्वामी किस प्रकार हीरो बन जाता है, वास्तव में वो हीरो है नहीं। यानी एक यदि कोई कहे कि इस कहानी से हमें शिक्षा का क्या मिलती है, तो शिक्षा हमें ये मिलती है कि हमें क्या करना चाहिए, अपने अंदर सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या होनी चाहिए, साहस होनी चाहिए। कि आप कुछ भी कार्य करने के लिए आपको साहस की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, स्ट्रेंथ ताकत की नहीं, क्योंकि ताकत यदि आपके अंदर साहस हो तो अपने आप जुट जाएगी। तो आप ये भी कह सकते हैं कि इस पाठ से हमें ये शिक्षा मिली, मिलती है कि व्यक्ति को साहस रखना चाहिए, हर समय उसको हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। ये इसका सारांश है।